Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक Saree making idea. हम एक border making idea भी आपको देंगे, जिसके लिए देखिए मैंने फैब्रिक्स लिए हुए हैं। ये मेरा वेलवेट का फैब्रिक है, नेट का फैब्रिक है और हैवी नेट फैब्रिक है और कुछ लेसेस भी मैंने ली हुई है। तो ये सारा मटेरियल साड़ी को डिज़ाइन करने में हमें लगेगा। देखिए गाइस, जो वेलवेट का फैब्रिक मैंने लिया हुआ है ये मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए लिया हुआ है। बाकी जो मैं लेस के लिए यूज़ करूँगी वो कट पीस का यूज़ करूँगी, वो टुकड़े हैं काफ़ी मेरे पास, उन्हीं को यूज़ करूँगी। एंड ये देखिए लेस है सिल्वर जरी की, कुछ इस तरह की लेस है। ओके, काफ़ी सोबर लेस है और ये गोटे की लेस है सिल्वर कलर की। ओके फ्रेंड्स, ये नेट लिया हुआ है। नेट मैंने लिया है three and half metre, half metre मैंने ब्लाउज़ के लिए लिया हुआ है और थ्री मीटर प्लट्स वाले एरिया के लिए लिया हुआ है। ओके, जो कि हम ये देखिए नेट का जो शाइन है वो काफ़ी अच्छा है। ठीक है, ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला है। ये मेरा हैवी नेट लिया हुआ है जो मैं पल्लू में रखने वाली हूँ। ये मुझे फोर्टी रुपीज़ पर मीटर पड़ा है। इसके हिसाब से मैंने टू एंड हाफ मीटर लिया है। ये भी मुझे हंड्रेड रुपीज़ में मिला है, फोर्टी रुपीज़ पर मीटर। इसका वर्क मुझे बहुत अच्छा लगा। जिस कलर का नेट है उसी कलर का वर्क है। ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। और अगर आप पार्टी वेयर साड़ी रेडी करना चाहती है तो सिर्फ आप इसे भी लेकर साड़ी रेडी कर सकती है। जैसे कि ये फोर्टी रुपीज़ पर मीटर है तो उसके हिसाब से आप साड़ी का अंदाज़ लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने दोनों फैब्रिक्स ले लिए हुए हैं। सबसे पहले हम फैब्रिक्स की लेंथ देख लेंगे। ये देखिए मेरा वाइट वाला फैब्रिक बड़ा है तो जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर देंगे और इसे एक लेवल में कर देंगे। एक लेवल में करने के बाद हमें इन दोनों फैब्रिक्स को जॉइंट करना है, क्योंकि हमें हाफ हाफ साड़ी बनानी है। तो हाफ हाफ साड़ी के बनाने के लिए राइट साइड अंदर रखते हुए रॉन्ग साइड ऊपर रखते हुए मशीन लगा देंगे। उसके बाद इसे टर्न कर देंगे। टर्न करने के बाद ऊपर एक फिनिशिंग की मशीन लगा देंगे। तो इस तरीके से मैं इसे जॉइंट कर लूँगी। जॉइंट करने के बाद हमें देखिए ये जो वेलवेट का फैब्रिक है ये फोर इंच की मुझे पट्टियाँ कट करनी
लेस के लिए। एंड गाइस ये जो मैं फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ वेलवेट का जो आपको दिखा रही हूँ, ये सिर्फ दिखाने के लिए गाइस, एक्चुअल में मैं ये वाला फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ। ये मेरे पास पुराने सोफ़ा कवर से मैंने कट किया है। पुराने जो सोफ़ा कवर है उसमें से ही मैंने ये फैब्रिक निकाला है, लेकिन हर किसी के पास सोफ़ा कवर का फैब्रिक अवेलेबल नहीं हो सकता है, इसीलिए मैंने प्रॉपर वेलवेट दिखाया है। तो जिसके पास इस तरीके का फैब्रिक अवेलेबल नहीं है वो वेलवेट यूज़ कर कर बैक में कैनवास ज़रूर यूज़ करें, ताकि टाइटनेस रहे हमारी लेस बनाने में। देखिए सोफ़ा कवर काफ़ी अच्छे से, देखिए इसमें बैक में काफ़ी जैसे कैनवास फिटिंग हो उसी तरीके से है, इसलिए मुझे इसमें कोई कैनवास लगाने की ज़रूरत नहीं है। प्रॉपर मैं इसी ही पट्टी जो लेस है वही बना रही हूँ और डायरेक्ट इसी पर जो मेरे लेसेस को डेकोरेट करने का आइटम है वो लगा दूँगी और सोफ़ा कवर से हमें साड़ी को डिज़ाइन कर लेंगे। तो देखिए मैंने आसपास पतली गोटा लेस लगा ली है और जो सेंटर में मेरी चौड़ी वाली लेस लगा दी है। अब मैं इसे स्टिच कर दूँगी।
ओके, अब मैंने ये नेट का फैब्रिक ले लिया है जो मेरा पल्लू है। तो पल्लू में मैं सिर्फ पतली मोटी वाली ये लेस लगाऊंगी, सिर्फ एक ही लेस लगाने वाली हूँ। मैं पूरा बॉर्डर चौड़ा पल्लू में नहीं लगा रही हूँ। ओके गाइस, क्योंकि पल्लू हमारा ऑलरेडी काफ़ी हैवी है तो हम उसे और ज़्यादा भड़कीला नहीं बनाएंगे। तो ये बॉर्डर में स्टिच कर दूँगी। ओके, अब इसे भी हमें, हमने जो बॉर्डर तैयार की है वो इस पर स्टिच कर देना है। इस तरीके से रखकर हम स्टिचिंग कर देंगे इससे आसपास दोनों तरफ। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरीके से मेरा सारे डिज़ाइनिंग आइडिया कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको आइडिया अच्छा लगा होगा। इसमें इसे वियर कर कर आपको नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि फ़िलहाल मैंने इसका ब्लाउज़ रेडी नहीं किया है, तो उसके लिए I am so sorry guys कि मैं इसे वियर कर कर नहीं दिखा रही हूँ। सो देखिए, ये आइडिया आपके लिए अगर हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। एंड गाइस, अगर आप इस तरह की साड़ी बनाना चाहती है तो भी आप इसे इजीली बना सकती है। काफ़ी लो प्राइस में साड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। और इस तरह की आप सिंपल सोबर सी आप पाइपिंग वाली लेस यूज़ कर सकती है जिससे साड़ी आपकी काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। सो गाइस, आई होप ये आइडिया आपको अच्छा लगा हो और ये आइडिया कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल रहे और आपके घर में भी ऐसी कोई वेस्टेज चीज़ें हो या वेस्टेज सोफा कवर हो जिससे आप इसे डिज़ाइन कर सके। सो गाइस, आई होप ये अच्छा लगा हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.